शातियों रिंकु यादव चैनल में आपका स्वागत है आज आपके लिए तिरबुज का पार्ट नंबर दो लेके आया हूँ यह जो किताब है NCRT की कच्छा टेंद की है यह मनुहुर्दे की इबुक है इसमें NCRT की जितने भी कोश्चन है बहुत ही इंपोर्टेंट सभी को वोड़ हो या आपकी वोड़ परिश्चा हो किसी में भी आपको कोई भी समस्या नहीं आएगे और आपको बहुत अच्छी तरीके समझाएंगे जिसने अभी तक हमारे चैनल को सुस्क्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सुस्क्राइब कर लेजिए और वेल आइगन को भी दबा देजिए आईए देखते हैं हमारा जो कोश्चन है ये सातियों पार्ट नंबर दो है जो हमारा ये छटा कोश्चन है दी हुई आकरत में दीए समांतर एसी और डी एफ समांतर एई है शिद कीजिए की डी बी एफ समांतर एफी बराबर बी ए समांतर एसी यहां पर सबसे पहले सातियों दिया है लिखेंगे क्या लिखेंगे दिया है तो यहां पर दिया है दिया है दिया है दिया है सातियों इसमें हमें यहां पिर दिया हुआ है D E D E समांतर A C क्या दिया हुआ है D E समांतर A C और दिया हुआ है D F समांतर AE ये हमको दिया हुआ है अब यहाँ पर हमें शिद्ध क्या करना है शिद्ध करना हमें शिद्ध करना शिद्ध करना शातियों जो हमें शिद्ध करना है वो शिद्ध करना है B F शमानतर F E V समानतर F E पराबर V E समंतर E C अब यहाँ पर हमें क्या करना है अब हमें यहाँ पर डालेंगे उपपत्य क्या डालेंगे उपपत्य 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 में लिखेंगे यहाँ पर सातियों देखेंगे तिरबुज में यहाँ पर हम तिरबुज लेंगे A V C को तिरबुच A, V, C तो यहाँ पर हम लेंगे तिरबुच A, V, C साथियों जब हमने तिरबुच A, V, C लिया हुआ है तो इसमें देखिए जो हमारी D, E है वो हमारे A, C के कैसे समानतर है तो यहाँ पर लेंगे D, E, समानतर क्या है? A, C है D, E, समानतर A, C रेखा हमारी है अब यहाँ पर जब हमने लिया है A, V, C तिरबुच लिया हुआ है तो यहाँ पर साथियों जो हमारा A, D जो है वो हमारे किसके समानतर है? V, D के है इधर हमारा B, E जो है वो हमारे किसके समानतर है? E, C के तो यहाँ पर हम लिखेंगे नीचे लिखेंगे VD VD समांतर DA लिखेंगे क्या लिखेंगे DA इसी पिरकाश से इदर लिखेंगे BE समांतर EC VE समांतर EC लिखेंगे इसे डालेंगे समी का नमबर 1 इसी पिरकाश से हम क्या करेंगे दूसरा तिर्बुज लेंगे दूसरा तिर्बुज यहां पर लेंगे तिर्बुज A VE को लेंगे तिर्बुज A VE को तो यहां पर तिर्बुज लेंगे हम इसमें जो समंतर है वो हमारे डी एफ जो रेखा है डी एफ रेखा है वो हमारे एए के समंतर है तो यहाँ पर नीचे हम लिख लेंगे नीचे लिखेंगे डी एफ समंतर क्या है एए यह लिख लेंगे और सातियों यहाँ पर तिरबुज में देखेंगे तिरबुज में जब ह इसे डालेंगे शम्हिकर नंबर क्या डालेंगे इसे समी करड़ डालेंगे अब समी करड़ एक और समी करड़ दो की क्या करेंगे तुल्ना करेंगे समी करड़ एक वा समी करड़ दो की तुल्ना करने पर तुल्ना करने पर जब इसकी तुल्ना करेंगे तो समीकड एक बास समीकड दो में जो चीज समान होगी वो चीज हट जाएगी जो चीज समान नहीं होगी तो इसको हम लिख लेते हैं तो देखेते हैं इसमें BD और DA हमारे दोनों में समान तो यह हट जाएगा हमारे पास यह बचा हुआ है और हमारे पास यह बचा हुआ है तो इसको हम लिख लेंगे तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे पहले हम लिखेंगे इस वाले को तो यहां पर जब नीचे लिखेंगे तो हमारा हो जाएगा V, F, V, T, F, E बराबर फिर इस वाले को लिख लेंगे तो हमारा हो जाएगा BE समंतर क्या है EC सातियों यही हमको सिद्ध करने के लिए कहा गया था तो यह हमारा क्या हो गया सिद्ध हो गया यह क्या हो गया हमारा सिद्ध हो गया यही हमें सिद्ध करने के लिए कहा गया था शातियों आपको यह सवाल अच्छा लगा होगा आईए इसी तरीके से हम दूसरा सवाल लगाते हैं जिसने अभी तक हमारे चैनल को सेर नहीं किया है तो चैनल को सेर कर दीजी जिससे की सवी सातियों को आपके फायदा पहुचे और सवी को परिच्छा में हेल पूरो आईए अगला सवाल इसी तरीके से देखते हैं शातियों अगला सवाल है दी हुई आकरत में D, E, D और E समानतर O, Q O, Q सातियों यह देखा यहाँ पे नहीं बनी हुई है यह गलती से बन गई है O, Q तो O, Q और D, F, D, F समानतर O, R समानतर O, R तो दर्शाइए E, F, E, F समानतर Q, R होगी तो यहाँ पे सातियों सबसे पहले लिखेंगे D, I क्या लिखेंगे? D, I यहाँ पे लिखेंगे D, I दिया है यहाँ पे तो यहाँ पे लिखेंगे क्या दिया हुआ है? दिया हुआ है D, E समानतर O, Q यह दिया हुआ है और आगे दिया हुआ है D, F, समानतर O, R यह हमको दिया हुआ है आप यहाँ पे हम क्या करेंगे इसको? हमें सिद्ध क्या करना है? शिद्ध करना है हमें शिद्ध करना शिद्ध करना है हमें E F समानतर Q R यह हमको सिद्ध करना है अब सात्यों यहाँ पर हम डालेंगे उपपत्ती क्या डालेंगे उपपत्त उपपत्त में देखते हैं सबसे पहले हम तरुब लेंगे सबसे हम पहले हम तरभू लेंगे P, Q, O लेंगे फिर इसके बाद हम तरभू लेंगे P, O, R लेंगे फिर इसके बाद हम लेंगे तरभू प, Q, R लेंगे तब हमारा ये सवाल जाकर फूर्ड रूप से लग जाएगा आईए इसे एल करते हैं सबसे पहले तरबो ले ले रहते हैं PQR को तो यहाँ पर लेंगे तरबो पी क्यू O PQO में शाथ यहों PQO में जब लेंगे तो इसमें आपको देखना है कि इसमें जो हमारे दी हुई है DE जो है वो हमारे OQ के कैसे समानतर है तो यहाँ पर लेंगे D E समानतर OQ किसके है OQ के समानतर है साथियों यहाँ पर देखेंगे P E जो है वो हमारे E Q के समानतर है तो यहाँ पर हम नीचे लेंगे P E समानतर E Q इसी तरीके से हम लेंगे यहाँ पर भी देखिए ये वाली रेखा ये वाली PD जो है वो हमारे DO के समानतर है तो यहाँ पे लिख लेंगे PD PD समानतर DO इसे हम डाल लेंगे समीकर नमबर 1 इसे हम क्या डाल लेंगे शमीकर नमबर 1 इसी तरीके से हम दूसरा वाला लेंगे दूसरा वाला जो है वो हमारा कौन सा है तिरबुज P O R में अब यहाँ पर हम लेंगे P O R में सातियों P R O में लेंगे तो यहाँ पर देखेंगे P F जो समानतर है वो हमारे F R के है P D जो समानतर है वो हमारे D O के है यही हमको इसमें लिखना है दूसरे वाले तिरबुज में तो यहां पर हम लिखेंगे दूसरे आले तरबुज के लिए इसमें लिखेंगे तरबुज POR में जब इसमें दूसरा लिखेंगे तो यहां पर लिखेंगे पी एफ समांतर क्या लिख लेंगे यहाँ पर पी सातियों पहले दूसरी एक चीज और लिख लेंगे यहाँ पर डी एफ समांतर क्या हो जाएगा डी एफ हमारे समांतर ओ आर तो यहाँ पर लिख लेंगे हम डी एफ समांतर डी एफ समांतर ओ आर तो यहाँ पर लेखेंगे और इसी तरीके से इसमें भी लेखेंगे इसमें लेखेंगे P F Sमांतर F R तो यहाँ पर लेखेंगे P F Sमांतर F R और बराबर यहाँ पर लेखेंगे F D P D Sमांतर D U R तो यहाँ पर लेखेंगे F D Sमांतर क्या हो जाएगा D O इसे डालेंगे समीकर्ण नमबर 2 अब सातियों समीकर्ण 2 और समीकर्ण 1 समीकर्ण 1 हमारा ये वाला है समीकर्ण 2 हमारा ये है अब समीकर्ण 1 और समीकर्ण 2 को देखेंगे समीकर्ण 1 और 2 में देखिए PD-17DO PD-17DO हमारे दोनों पच्चों में दोनों समी करड़ में पराबरा है तो हम क्या करनेंगे समी करड़ एक वा समी करड़ दो की तुलना कर देंगे तो यहाँ पर नीचे लिखेंगे समी करड़ एक वा समी करड़ दो की तुलना करने पर तुलना करने पर तुलना करने पर तो यहां पर हमारे पास क्या बचा हुआ यह बचा हुआ है, ये बचा हुआ है, तो यहां पर इसे हम लिख लेंगे सबसाध़े, P E शमानतर E Q बराबर P F शमानतर E F R यह हम को लिख लिया शातियों हमने दोनों तिरोजियों को लगा के देख लिया एक ये वाला लेके देख लिया दूसरा ये वाला लेके देख लिया इसमें हमारा सब जो मान आ रहा है वो कैसा रहा है शमान तरा रहा है शमान आ रहा है तो अब हम क्या करेंगे आप हम पूरे हार लेंगे या फे p o p q o और इसके बार सुरी लेंगे p q r को लेंगे तिरवोज PQR को लेंगे पूरी को तो यहां पे लिखेंगे तिरवोज PQR में इसमें देखेंगे सबसे पहले हमारी जो P E बुझा है वो E Q के हमारे कैसी है समानतर है यहांपे देखें, पिए बुजा जो है, वो अफ-र के समांतर है, यही हमको इसमें लिखना आए, इसमें हम लिखेंगे, फि- І- समांतर ए-क्यू वराबर पि- अफ- समांतर अफ-र, अथा हमारा यह सिद्ध हो गया की सभी बुजा है, हमारी काइसे हैं, समांतर हैं, तो क्या स से दो गया तो हम लेख सकते हैं एफ शमांतर क्यों गार यह लेख सकते हैं हमारा यही दाइट आंसर हुगा इसी तरीके से हम अगला सवाल लगाते हैं सवाल नंबर हमारा है आठ आठ को इसी प्रकाश से लगाएंगे आठ में जो सवाल दिया हुआ है वो हमारा दिया हुआ है यह दिया हुआ है किशी शमानता चत्रवोज A, B, C, D का बिकर V, D रेखा A, E को विंद, F पर प्रच्छेद करता है जहां विंद, E भुजा, B, C परिस्तित है तो शिद्ध कीजिए कि D, F, E, F बराबर F, V, F, A यहां पे तुम्हें क्या करना है, सबसे पहले लिखना दिया है, क्या लिखोगे, दिया है, क्या लिखोगे, दिया है आप दिया है में क्या लिखना है? ये भी आपको बताएंगे किसी समानता चत्रभोज A, B, C, D का विकरड V, D रेखा A, E को Wind Eiper परच्छेद करता है ये साथियों आपको दिया है में यहां पे लिखना है कितना लिखना है यहां से लेकर यहां तक आपको यह इसमें लिखना है फिर इसके बाद आपको क्या करना है शिद्ध करना है क्या डालना है शिद्ध करना है शिद्ध करना है शिद्ध करने में क्या लिखना है आपको यह वाला लिखना है यहां पर दिया हुआ है D F गुडे एफ वराबर एफ वी गुडे एफ ये आपको लिखना है ये हमको क्या करना शिर्द करना है इसमें अब सातियों यहां पर सबसे पहले क्या करेंगे उपपत्य करेंगे क्या करेंगे इसकी हम उपपत्य करेंगे उपपत्य करेंगे अब इसकी हम उपपत्य करेंगे तो सबसे पहले देखिए तिरबुज हम लेंगे D, A, F, A तिर्भुज पहले यहां पर कौंड दिखा लेते हैं इसके बाद हम तिर्भुज को लेंगे तो यहां पर सातियों देखिए कौंड जो हमारा एक है यह कौंड दो है तो हमारा कौंड एक जो है वो हमारे कौंड दो के कैसे बराबर है क्योंकि ये दोनों हमारे एकांतर कोण है कौँसे कोण है एकांतर कोण है ठीक है ये दोनों कोण हमारे कैसे है बराबर है इसी प्रकास से देखेंगे कोण तीन जो है वो कोण चार के कैसे बराबर है कोण तीन जो है वो हमारे कोण चार के बराबर क्यों है क्योंकि यह दूसरे के कैसे बिपरीत कोन है यहाँ पर हमने कोड़ों को लिख लिया है इसके बाद हम लेंगे तर्बोज यह वाना लेंगे इदर हम तर्बोज लेंगे जात zoo यह पर सबसे पहले जाए तर्बऑज लेंगे तिरबोच D, F, A और तिरबोच V, F, E में दोनों को लिखेंगे यहाँ पर देखिए जब इसको लिखेंगे तो हमारा हो जाएगा D, F D, F समानतर क्या हो जाएगा F, E इसी तरीके इसको लिखेंगे B, F V, F, समानतर F, E अब यहाँ पर क्या करेंगे, इसका हम कहेंची दार गुणा करेंगे इसका गुणा S में, इसका गुणा S में करेंगे जब इसका गुणा S में करेंगे तो हमारा यह क्या हो जाएगा D, F, गुणे F, E, इसमें साथ लिखेंगे कि यहां पर लिखेंगे से आई यही हमारा राइट अंसर हुआ इसी पिरकाश एक सवाल बचा हुआ उसको भी लगा लेते हैं अग्ला सवाल हमारा है कि यह आला कि यह सवाल है फेल्स पिरमे के अरूशार दीया बुज्वाई का प्रियो करके सिध्व कीजिए कि एक तिर्बुज की एक भुजा के मद्ध बिंद से एक अन्ण भुजा के समांतर खीचे गई देखा तीसरी घुजा के शम दिवाजित करती है तो यहां per सबसे पहले हमें लिखेंगे क्या लिखेंगे दिया है डिया है में क्या लिखेंगे दिया है की बिंदु ड जो है बिंदु डी जो है वो हमारी यहां से यहां तक रेका खींची जो एसी के मद्द बिंद में है अर्थाथ अर्थाथ इसे हम जो है कह सकते हैं रेका एसी को यह इस पर सकर रहा है तो यहां पर क्या लिखेंगे आईए इसको हम लिखते हैं बिंद डी D कामा D है AV का मदविंद इतना हम लिख लेंगे यहां पर D जो है AV का मदविंद है अगर आख जदा बढ़ाके लिखें तो यहां से भी लिख सकते है D जो है EV के यहां से लाकर AE के मदविंद है इता ह सिद्ध क्या करना है यह लिखना है तो अब डालेंगे सिद्ध करना, क्या डालेंगे, सिद्ध क्या करना है, सिद्ध करना है हमें, सिद्ध हमें ये करना है, E जो है वो A C के मद्वें है क्या E कामा A C का मद्विंद है हमें ये सिद्ध करना है सातियों यही सवाल में का गया है क्या E जो है A C का मद्विंद है ये हमको सिद्ध करना है तो सातियों देखेंगे सबसे पहले इस तिर्वज में हमारा D E जो है वो हमारे किस के समांतर है BC के समांतर है और ये वाली जो रेखा है वो इस रेखा के कैसे समांतर है और ये वाली रेखा जो है वो हमारे इस रेखा के समांतर है आईए इसे उपपत्त में समझते हैं अब डालेंगे यहाँ पर उपपत्त टालेंगे पहुपपत कि यहां पर लिखेंगे-'d a d d समांतर-db क्यालेंगे से डिवी शातियों यह देखा जो है इस लेका के कैसे है krijga के कैसे इस्षमांतर-र्था-शमांतर यहां लिखे लेंगे 1 वटा 1 कि लिखे लेंगे 1 वटा 1 इसी परकाष हम उदर बाले को अब यहां पर पूरे तिर्बुज में देचेंगे तिर्बुज A, V, C में तो यहां पर यह देखेंगे A, D जो है a, D हमारी जो है वो हमारे किसके समंतर है d b के है और यहां पर a e जो है वो हमारे किसके समंतर है самом db के समंतर है किसके है e c के समंतर है शातियों इसका जो मान है वो हमें उपर दिया हुआ एक बटे तो यहां पे लिए एक बटे बराबर और यह वाला है इसको मैं एसी उता दे ए e बटे e c अब इसका में समें गुणां करें तो हमारा यह हो जाएगा EC बराबर इसका गुणां इसमें करें तो यह हमारा हो जाएगा A.E. यही हमारा सात्यों, यहाँ पे देखेंगे E C जो हमारी है E C E C जो है वो हमारे A E के बराबर है जब सात्य हो ये वाली देखा जो है इस रेखा के बराबर आई हुई है तो हम कह सकते है कि ये जो बिंद D E है ये हमारी A AAH और C का मद बिंदो है तो ये हम आसानी से कह सकते हैं तो हमारा यह क्या हो गया शिद्ध हो गया था यह जो है एसी का मद्ध विंद्ध है मद्ध विंद्ध है हमसे यही का था पूशा था अंड बुजा के शमंतर खीची गई देखा तीसरी बुजा को कि शम दिवाजित करती है यहां पर देख लें यहां पर यहां पर यहां पर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राब कर लेजिए और इसे शेर कीजिए जिससे और साथी देख सकें क्योंकि यह चाहिए प्री बोड़ों चाहिए कोई से भ के लिए शबी के लिए लाब दाइक होगी और लाइब सेसन के लिए जुड़ने के लिए आपको रोजाना तीन वजे आना होगा थैंक्यू मिलेंगे इसी टाइम आपको कल पुना फैर